पंका सिंग ही आखिर क्यों पंका सिंग नहीं इसके पहले मैंने और भी कई गीत गाए अधिक तंज करता है पंका सिंग गाए अधिक फुनाये किसी की तरह से तब से अच्छा तरीका होता है कि जो कि सतार है इसके मुलों में आप बात करें और भी है अधिक चुनाव को किस नजरी है ज़िए नाव विकास के बुद्धे पर ही होगा अधिक गाया है जो मेरे खाना था वो भुली शंकर है नाथ शंकर महाराज पर घणा सिंग लेगा तो उनके लिए जो है आपनी गीत दोबोल हमारे दश्कते लेगा जय स्जानेता न कोई, चारोरे हचल्चा दुख्यागरी धुख्ये है मसीछा बजित नामु कदनका पंकरजय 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 फंकरजय ओ नमस्कार वी नेशन न्यूज देख रहा है आप मैं हूँ आपके साथ विपल पांडे इन दिनों आपको बता देए कि उत्तर प्रदेश में विधान सभा चुनाव है और विधान सभा चुनाव के लेकर सरगर्मी जो है वो तेज है चुनाव आयोग ने साफ कर दिया है कि रैलिया नहीं होंगी क्योंकि कुरोना एक तरफ आपको बता दे कि कहर मचाया हुआ है इसलिए लोगों को आपको बता दे कि सोशल मेडिया के माध्यम से प्रचार करने की अनुमती दी गई है इसी बीच आपको बता दे कि इन दिनों एक जो गीत है वो सोशल मेडिया पे बहुत तेजी से वाइरल हो रही है ये गीत किसी और की नहीं बलकि नोड़ा के भी धायक पंकत सिंग की है जो कि खुद उनके पिता यानि की राजना सिंग ने अपने फेस्बुक पर भी शेयर किया है और काफी जादे इसके ब्यूजार है लगातार लोगों के मन में सवाल है कि आखिर ये गीत किस ने गाया और कौन तो हम आपको बता दी कि VNation News पहुँच चुका है जिसने ये गीत लिखी और जिसने इस गीत को स्वर दिया है तो आईए हम उनसे ही सिधा बात करते हैं सबसे पहले उनका परिचे जानते हैं सर आपका परिचे मेरा नाम रंजीत तिवारी है मैं वैसे अखिल भारती पुर्वांचल महा संग का राष्टियत द्यच हूं बाकि मैं नोड़ा में हूं पिछले 20 वर्सों से रह रह रहा हूं और अपने पुर्वांचल के लोगों के लिए काम कर रहा हूं आपके मन में सबसे पहला मेरा सवाल यही है कि आपके मन में पंका जैसेंगत अन्याiono कियों पंका सिंग नाई पंका सिंगल नहां अपज वही गीत गाय, देखिए यूपी में वैसे देखें सब्बा क्योंकि यूपी में जो जिन्होंने गीत गाया है वो भी जहां तक मेरी नॉलेज रहे वो होता है गुरत प्रूब में करें असपास लेती है तो उसाय दिमाज से प्राही उन्होंने की तो सब कुछ यहीं से अच्छा पाई है गीतों से अगर हट के बाद की जाए कि चुनाव चल रहे हैं तो चुनाव में आपके अपके बाद की जाए कि चुनाव चल रहे हैं आप इस चुनाव को किस नजरीय से देखते हैं देखें अब जो चुनाव हमारे इतरप्रदेश में जो हो रहा है वो बिसेकली स्रीप एकी चीज है जो मुझे लग रहा है चुनाव विकास के बुद्दे पर ही होगा हाँ ठीक है पाइटियां अपने इसाब से उसको चेंज कर सकती है कुछ लोग बोलें कि नहीं हिंदू-मुसल्मान के होगा कुछ लोग बहुते मिचाती धर्म है लेकि मुझे लग रहा है कि विकास के बुद्दे पब्लिक से विकास देख लिए कि कौन विकास करा सकता है दिखे जो विकास हो चुटा वो सब भूल जाते हैं आज आप और हम जहां रहे रहे हैं वहार वड़े दोद अच्छी है अब हमको रोड में च्याद रोड अच्छी है अब हमें अगला क्या मिलेगा उसकी बात तो यह तो धे होता कि कौन कर सकता ह क्या वो बीजेटी कर सकती है सफा करता है यह सब को सोचना है और लोगों ने लगब मना लिया है किसको बोड देना किसको जिताना है अगर बात किया जाए आपने जैसा कि बताया कि आपने सीर्म योगी आधिक तिनात ये लेवली बीडिक यह तो उस पर आपका मतलब किस उसमें किमान में क्या सवाल आए उस में एक बार जो है सीम के लिए भीकी इतलिक आ जाए और इस लिए को प्रशारिक के जाए देखे, मैं योगी जी को पिछले 22-22 सालों से परशनी जानता हूं और मैंने उनको बहुत श्टड़ी किया उनके बादर में और देखा है उनका विक्तितर है कैसा जलते हैं वोगी के जो जिस तरह से चलते हैं और खास करके जो मेरे गाना था कि वो भूले शंकर हैं आठ वूले शंकर हैं आत और तेनात सबीब्ष एंब करें और नाध संप्रदाय को पूल है नाध संप्रदाय का ही विए नाध संप्रदाय को छ लिए नाध श्कॉंप्र। कि अब आ ठाइब के सब्सकर्षा को चारो और अछर्चा दुख्यागरीब के है मसीः बजितनाम कडंका बजितनाम कडंका पंकजे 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 वो पंकजे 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 वो यह था अभी जैसा कि आप लगातार सुन रहे हैं और यह लगातार जो गीत है ट्रिंड कर रहा है तो यह वहीं गीत है जो आप Je 혼자 हो जैसा कि इस वक्त यह फिर के वी हो रहा है एक बात करें पुर्वांचल की तो ह нельзя में इस वक्त अहीं का फी चुनामी समय आते हैं यह जब चुनावाता है तो लोग जबूर एक दुसरे पार्टी में जाते हैं जैसे कुछ लोग जिसको लग रहा हो देचे बीचे की मों बटिकट नहीं मिल रहा है या वह जैसा सोच रहे थे उसकार की चीजे नहीं मिल पा रही है तो लोग अब यसे वह सिख्ट करते हैं बात करता हूं लोगों ने पूरा मन बना लिया है कि किसको बोट देना है अब पार्टियां बदलने से कुछ नहीं होता है इसके पहले भी आपने बंगाल में भी देखा होगा बंगाल में टीमसी से बहुत से लोगों ने छोड़के बीजेपी में जोईन किया था तो ऐसा अब मैं यह तो नहीं ही वाद़ा नहीं था यह खिला कैसे हुए लेकिन हाझ यह है कि जो पिछली बार जो चुना अ चुना वहा ता पहली पिष्रीपा कुणा अ चूना हो था यहां कोई कंड़िडेट नहीं था भ्ला अचीव अब योगी जी हैं तो मोदी प्ल्स योगी राश्ट की बात आती है वहां पे तो योगी से बर्टक होई है तो इसको देखते हैं अभी जैसा कि मैंने एक सर्वे में देखा था गाउं के लोग भी थे उसमें साब तो पर गाउं की महिलाएं तक ये कह रही हैं कि इस सरकार में कमसगम हमें कोविट के दौरान पराशन खा अग्दम एकदम मैं भी कई गाउं गया हूं मैंने एक ची जब देखा है देखिए सहरों में आप TV मीडिया देखेंगे तो आपको लगेगा कि बहुत कुछ टक्कर है लेकि जेदी गाउं की बात को नहीं तो गाउं में जितने भी लोग है क्योंकि मैं अपने खुद के गा अग्दम पूरे कोरोना में आप देखें आज भी कोरोना में अभी लोगों को पांच किलो चावल गया हूं सब मिल रहा है हर महिने विल रहा है तो आप देखेंगे कि खाने पीने किसी को वो नहीं थी करोना महामाली की उसके लिए प्रइस जबूर श्टगल आ लेकि जिस इसलिए योगी जी ने इसको सम्हाला है तो यह तो मुझे लगता है कि सरानी काम है ज़जिद जी आपकी एक संस्था है अखिल भारती जो आपने बताए पुरुवांचल महारस्ता बहार सभार तो इस संस्था का उद्चे कैला और कैसे काम काते हैं देख लिए हमारी के लिए हम लोग काम करते हैं अब आप देखें पुरवांचल के लोग कहीं भी चाया भी नौड़ा में हों देली में हों बॉंबे में हों कलकटा में रह रहे हैं तो उनको बहुत सी प्रॉब्स आती है अब वो जाएं कहां किसके पास जाएं तो हमारे समस्कार के बहुत से का करता पूरे अडिया में हैं वो लोग क्या है कि वो उनकी समस्यां कि उच्छा है ऐसी उनको हम लोग कोशिल करते हैं कि जो अधिकारी है या जो भी जो इसको सौल कर सकतें वहां तक उसको पुंचा सके इसकवाब जो सबसे में काम है हमारे कल्चर को प्रमोड करना अभी झाल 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 झाल